राजस्तान में आगामी चुनाओं के द्रश्टिकत हमने नेशनल ग्रीन अलाइंस करके एक राष्ट्य वेपी अलाइंस CREAT किया है पीपर्स ग्रीन पार्टी जोकी राजस्तान की एक जानीमानी पार्टी है हमारे साथ में इस अलाइइन्स के अंदर जन्ता कल्यान मोर्चा जो की एक राष्टिय लेबल पर पार्टी हर्याना से काम कर रही है बाबा जसमेर जी हमारे साथ बिलाजेवें, इसके अलावा अन्य अन्य पार्टियों के सदर, मित्र हमारे भारत रक्षक दल, दलित कांथ की दल, अन्य अन्य दलों के लोग हमारे साथ हैं, ये नेशनल ग्रीन अलाइंस, राजस्तान की सभी 200 सीटों पर चुनाओ लड़ने ज आ रहा है, नेशनल ग्रीन अलाइंस, किसी जाती और धर्रम से दूर रहकर के, जनता के मुद्धों को, जनता के दुख दर्द को, समस्ते वे एक प्रॉपर, कम्प्लीट ब्लीव प्रिंट लेकर के, चुनाओ के मैदान में उतर रहे हैं, आप देख रहे हैं, भाजपा जिस या कोई UCC का नया इन्होंने शफूगा फैका है, राजस्तान में भाजपा की सरकार कई मर्टबा आ चुकी है, इससे पहले भी वसंदार राजेजी की सरकार रही है, उससे पहले भी रही है, राजस्तान की जनता ने हर बार उनको धोका खा करके चुना और बाद में नकार और उनके नकारने का एक इतिहास बन चुका है सेम कहानी कॉंग्रेस पार्टी की रही है कॉंग्रेस पार्टी राजस्तान में दोका देकर के बार बार चुनाव मेधान में आती है पहले चेहरा हटाती है कि हमारा कोई चेहरा नहीं है अभी आपने परसो ही सुनाए कि बिना च चहरा आता है सोनिया गांदी राहुल गांदी व्रम kah lindo का जो घर चलाता है वो चेहरा हमेशा जंता के साम्ने उतार दिया जाता है चTop शेहर भर में राजस्तान भर में जितने रुपे की राहत नहीं दी गई है उस से ज़्यादा रुपे के होडिंग बैनर लगेवे अभी थोड़ दिन पहले गहलोग जी ने एइलान किया कि हम लोग सबसे बड़ी रहात दे रहे हैं आप देखिएगा एक होडिंग की रेट ऐक आम होडिंग की रेट अप जानते हैं एक लाक रुपया-देडी लाक रुपय होती है मैं अभी पंदा दिन पहले जमुआ रामगड गया जमुआ रामगड में तैसील मुख्याले से लेके एक किलोमीटर में आठ जगों पर होड़िंग लगे वे थे कम से कम 15 लाख रुपे को डिंग एक तैसील हैटकॉर्टर पर लगे वे राजस्तान की साड़े 300 तैसील के 500 रुपया एक आदमी को दिया 500 रुपया बाट करके कह रहें कि हमने लावार्थी को लाव पहुंचा दिया 3 लाख करोड रुपे का इनका बजट है 3 लाख करोड रुपे की बजट जो कि हमारे दुआरा दिये गए टैस्स से बनता है यह बजट कोई हमारे लिए जो महनत है जो हमारा 12-14 लाख करोड रुपे का GDP से टैक्स क्रिट होता है यह 3 लाख करोड रुपे का जो टैक्स है पाट ब़रसों में अश्योग अलग जी ने राजस्तान की जंता से बन्दरा लाख करोड रुपे 1 लोपैा करोड रुपे एक अदर करने के बदले में आज पांच सो रुपे बाट करके आज 14,000,000 लोगों को पांच-पांच सो रुपे बाट के बेवकुम बना रहे कि हमने रहात दे दिये पीपल्स गिन पार्टी एक-एक विधायक के घर जाएगी एंजी ए नेशनल Green Alliance एक एक विधाय के घर जाके हिसाब मांगेगा एक विधान सवा में पांच बरस में 6,000 क्रोड रुपे का विकास होना चाहिए था बजट के हिसाब से एक विधान सवा में 500 क्रोड रुपे खर्च नहीं हुआ हमारे कारिकरता हमारे दोस जाएंगे पूछेंगे इसाब और इसाब नहीं देने की इस्तिती में जनता के बीच जाकर कि हम जनता से बात करेंगे इन लोगों का इसाब कर दीजेगा ये लोगों ने जनता के पैसे के टेक्स से अपने घरों को भराये अपने जोपड़ों को महलों में बदलाये गरीब को गरीब बना दिया बुरी हारत में कर दिया है राजस्तान में आने वाले समय में एंजी एक बड़े रोल के तौर पर आने वाला है आप वक्त के साथ देखिए हम बहुत ताकत के साथ अपना काम करेंगे यह कह रहे हैं एक साथ तीन सवाल दागदी है इन्होंने देखिए यू सीसी का मामला बहुत किलियर है नहरू जी ने 1956 में हिंदू बिल लेकर काये थे यह काम कांग्रेस को 1922 में कर देना था भारत आजाद हुआ भारत में समान नागरिक सहिता होनी चाहिए थी इसको लेकर के कोई डिफ्रेंस नहीं है पूरे भारत में पॉइंट यह है कि भाजप्पा चुनाओ को लेकर के चीज़े निकालती है जैसे चुनाओ आते हैं नयाक आगर लेकर के आती है कि अपकी बार यह कर देंगा इस बार इसके लिए बोड़ दो विकास भूल जाओ रोजगार भूल गया है आप ला सकते थे नो सालों में कभी भी आपकी सरकार है लेकिन आप दोफ़ा दे रहे हो चुनाओ की टाइम पर लेकर के आपको मैं एक बार बता देना चाहता हूं पीपल्स गिन पार्टी का ब्लीव प्रिंट यह कह रहा है कि हम आपको बिजली पांच रुपया कह रहे हैं कि 100 यूनिट फिरी लेकिन 101 वी यूनिट पे रेट लेंगे नौ रुपया आप देखिएगा कि पोकरांड के अंदर सोलर एणरजी से बिजली बन रही है सरकार उस बिजली की खरीद की रेट सबास्रीट रुपय यूनिट लगा रही है आप सबास्तर रुपय मे तो आप गरीब लोगों को आठ रुपे में बेच रहे हो और कैरों की शुरू की सोफ फ्री में देंगे यह एक तरीके का गेम है यह तरीके का विठ्थक है आप देखिए गावले वह आमागने पार्टी ने शुरू किया था कि बिजली की रेट 10 रुपे लेव लेकिन देखिए अभी इनों ने पुछा NDA और UPA के साथ जो ना हो तो निश्य तोर पर जो आदमी जातियों को छोड़ करके धर्मों को छोड़ करके हमारी जो economic policy है उसको सिविकार करते हुए हम लोग रोजगार और entrepreneurship पर काम करना चाते हैं उस पर कोई भी दालगार हमारे साथ आना चाता है तो हमारे लिए भारत का कोई भी नागरिक दुश्मन नहीं है भारत का हर नागरिक हमानमित्र है जो साथी हमारे common mission में आकर के काम करेगा उसका हमारे mission में स्वावत है देखिए 200 सीटों पर चनाव रड़ेगा अभी अन्यक अन्यमित्रों से बाचित करने वाले हमारा जो mission है आप इसको समझने की कोशिश कीजेगा हम पार्टिसेपेटरी डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं कोई भी आलाइंस में पांच दाल होंगे दस दाल होंगे हम इस्तान पर देखिए बादरा नोहर सिबिल लाइनस हमारे पाथ हरते कर पे 200-300 कारिकरता चार्ट कारिकरता भी है उनकी सबाह होएगी और किसी भी दल का हमारे समुं के किसी भी दल का जो भी चेहरा है वहां पर उनको सामने लाएंगे और 200-300 लोग के सामने वह अपना प्लान देग और जो कारिकरता तैय करेगा उसको हम टिकेट देंगे अभी जनता कल्यान मोर्चा पीपल्स गिन पार्टी दल का तो बिले हो गया हमारे साथ भारत रक्षक दल और कुछ और पार्टियां भी है जो कि अभी तुकि उनके प्रतिनितिया उपस्रितिय में का नाम नहीं ले र इसे ने थे अदो कि अदिया दुए लेकिन विचार को कि अभी आपने डिया जार्टी में कि अधर्स इस गिए यह जो कि